फिल्म मेकर और आमिर खान की पूर्व पत्नी kiran rao पिछले दिनों अपनी लाइफ को लेकर चर्चाओं में थी। शादी के सालों बाद किरण और आमिर के तलाक ने सभी को हैरान कर दिया था, लेकिन हाल ही में kiran rao से जुड़ी एक खास खबर तेजी से वायरल हो रही है। दरअसल हाल ही में kiran rao ने अपने बेटे आजाद के होने से पहले अपने मल्टीपल मिसकैरेज और उस तकलीफ को उन्होंने साझा किया है। बता दें कि kiran rao साल 2011 में सरोगेसी के जरिए मां बनी थी। kiran rao ने हाल ही में मिसकैरेज का दर्द साझा किया है। kiran rao कहती हैं कि जिस साल उन्होंने फिल्म धोबी घाट बनाई थी, उनका बेटा आजाद उसी साल पैदा हुआ था। आजाद के जन्म से पहले उन्हें कई सारे हेल्थ इश्यू रहे थे। फिल्म मेकर आगे बताती हैं कि बच्चा होने में उन्होंने कई दिक्कतों का सामना किया था। kiran rao आगे कहती हैं कि आजाद के जन्म से पहले उन्होंने बच्चा पैदा करने की कई नेचुरल कोशिशें की थी, लेकिन पाँच साल में मेरे बहुत सारे मिसकैरेज हुए थे। मैंने बहुत सारे हेल्थ इश्यू झेले हैं। बेबी पैदा करना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल हो गया था। मैं सच में चाहती थी कि बच्चा हो, मैं उसे पाने के लिए बहुत ही एक्साइटेड थी। इसलिए जब आजाद का जन्म हुआ तब मुझे कोई और निर्णय नहीं लेना पड़ा। मैं बस अपने बच्चे का पालन पोषण करना चाहती थी। किरण आगे कहती हैं कि आजाद के जन्म के बाद से मैंने फिल्मों से दूरी बना ली थी और इसका मुझे कोई मलाल नहीं है। मुझे आजाद के साथ रहने में बहुत अच्छा लग रहा था। वह मेरे जीवन के सबसे अच्छे दिन थे। मुझे दस सालों में कोई फिल्म नहीं बनाने का कोई भी अफसोस नहीं है। आपको बता दें कि kiran rao ने हाल ही में फिल्म मेकिंग में कमबैक किया है। उन्होंने हाल ही में लापता लेडीज बनाई है, जिसने खूब तारीफें बटोरी हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।